Hey guys it's me Charlie here and welcome back to Rule Breaker तो दोस्तो आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि कैसे आप Linux Operating System अपने फोन पे Android फोन पे इंस्ट्रल कर सकते हैं वह भी विदाउट रूट अपने Android फोन है तो आप विदाउट रूट जो Linux Operating System अपने फोन पे इंस्ट्रल कर सकते हैं तो दोस्तों Linux बेसिकली एक Operating System है तो इसके बार में मैं डीटेल में बाद में वीडियो बनने वालाओं कि Linux क्या है कैसे काम करता यह सब कुछ लेकिन आप लोग से बहुत ज्यादा रहा था कि बाई बता दो कि काली Linux जो है Android फोन में कैसे इंस्ट्रल करें और मुझे पता है ज्यादा तर यूजर जो है नॉन रूटेल डिवाइसे यूज करते हैं तो अगर आप अपने फॉन में Linux इंस्ट्रॉल करना चाहते हैं तो सबसे पहले एक काम करिएगा एक application जो है आपको डाउनलोड करना पड़ेगा इसका नाम है Debian या फिर Debian ऐसा कुछ होगा D-E-B-A-I-N . Downloaden description में होगा जैसे हर वीडियो में होता है इस्टॉल कीजेगा इस्टाल होने बाद फिर से डाउनलोड होगा उसका डाटा है 195 MB से 200 MB तक डाटा गए होगा जो डाटा बाउनलोड हो जाएगा तो जैसे युट फोन पे श्यक्र Οे सुटजू है तो भी यूज कर सकते हैं और भी बहुत सारा option है जैसे कि Linux में होता है सब कुछ यहां पर है तो detail में नहीं जाओंगा तो एक episode में नहीं होगा मैं बाद में बनाने वाला हूं कि Linux के कुछ tricks के video Linux कैसे PC में इंस्ट्राल करते हैं या फिर यह सारा कुछ अभी तो यह video में आपके लिए से क्योंकि बहुत ज्यादा रिक्वेस्ट रहा था कि Linux कैसे phone पे इंस्ट्राल करते हैं विदा रूट यह लिए इसलिए मैंने बनाया कुई रादा नहीं था मैंना सोचा था कि पहले बनाऊंगा कि Linux क्या है Linux कैसे काम करते हैं कैसे Windows में इंस्ट्राल करते हैं उसके बार है सब कुछ लेकिन अगर आप लोगों ने बहुत बार रिक्वेस्ट किया था इसलिए मैंने यह video बना दिया कि कैसे Linux operating system आप अपने phone पे install कर सकते हैं तो I hope दोस्तों आपको एफ वीडियो अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगा होगा तो एक बार लाइक कर दीजे नहीं लगा होगा तो लिस लाइक कर दीजे वह भी हख है आपका और ऐसे देखते है यह रूल वेकर चाहिए